Hello friends, welcome to my channel cooking with yasharti. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को please like, share and subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आज मैं बनाने जा रही हूँ methi matar malai। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये सिंपल रेसिपी methi matar malai। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे जिसमें मैंने एक टेबल स्पून घी डाला है। अब हम इसमें चॉप की हुई मेथी डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप के समथिंग मेथी ली है। इसे हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए मेथी हमारी बढ़िया से भुन चुकी है। अब हम इसे अलग से प्लेट में निकाल देंगे और फिर सेम पैन में हम एक से दो टेबल स्पून घी और गर्म करेंगे। उसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, साबुत मसाले जैसे कि मिर्ची, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग वगैरह और थोड़ा सा जीरा। जीरा आप टी वन टी स्पून के समथिंग लेंगे। और फिर हम उसमें दो से तीन कटे हुए प्याज, दो से तीन हरी मिर्च, काजू, लहसुन लेंगे। लहसुन मैंने दस से बारह कलियाँ ली हैं और इसको अच्छे से अब हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद हमें इसमें एक कप पानी डाला है और दो इलायची डालकर इसे कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए कुक होने देंगे। ये देखिए हमारा बढ़िया से कुक हो गई है ग्रेवी। हमें इसको प्याज को बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है, अच्छे से बॉयल टाइप करना है, है ना। ये देखिए बढ़िया हमारी और ये ग्रेवी तैयार हो गई। अब हम इसको ठंडा कर लेंगे और इसको पीस लेंगे। इसको एकदम बारीक पेस्ट करना है। उसका ये तेज पत्ता वगैरह ना ये आप निकाल दीजिएगा, ये साबुत मसाले इतने भी हमने डाले हैं। अब सेम पैन में हम एक टेबल स्पून घी डालेंगे और एक टेबल स्पून बटर डालकर इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हमने जो ग्रेवी बनाई है ना अपनी, उस ग्रेवी को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से कुक होने देंगे। अब हम इसमें नमक स्वाद अनुसार वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून गरम मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुक होने देंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी, कसूरी मेथी वन टेबल स्पून के समथिंग हाथों से रब करके अच्छे से डाल देंगे, जिससे कि फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और दो मिनट के लिए और कुक होने देंगे। उसके बाद हमने जो मटर बॉईल करके रखे हुए थे ना, वो हम इसमें डाल देंगे और मेथी डाल देंगे भुनी हुई। उसके बाद इसको अच्छे से कुक कर लेंगे एक मिनट के लिए और फिर उसके बाद इसमें इसमें हम एक गिलास के समथिंग दूध डालेंगे। दूध आप अपनी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितनी आपको ग्रेवी थिक चाहिए, कितना पतला चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो। और उसके बाद इसको कवर करके अच्छे से कुक कर लेंगे। पाँच से सात मिनट लगेंगे उसको कुक होने में। उसके बाद ये देखिए बढ़िया हमारी methi matar malai बनकर तैयार है। इसे हम मलाई डालकर गार्निश करेंगे। आधा कप के समथिंग आप इसमें मलाई डाल दीजिएगा, क्योंकि अगर नाम इसका methi matar malai है तो मलाई तो डालना बनती है ना। तो इसमें मलाई डालेंगे। मलाई डालने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है। ये देखिए मलाई डालने के बाद एक मिनट कुक किया होगा हमने। उसके बाद ये हमारी सब्ज़ी बनकर एकदम तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। इसे आप नान के साथ, रोटी के साथ, किसी के भी साथ आप सर्व कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। अगर ट्राई करने के बाद आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे आपके कमेंट से पता चलता है कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं।